Employee closed test में क्या होता है English background वाले थोड़ा असानी से इसलिए hit कर पाते है questions क्योंकि वो पढ़ने का आदत होता है और Hindi background वाले थोड़ा reading से बचते हैं इसलिए थोड़ा सा मुश्किल होता है closed test क्योंकि grammar बहुत ज़्यादा यहाँ आपको help नहीं करेगा grammar तो help करेगा ही लेकिन बहुत ज्यादे नहीं understanding जो comprehension level है आपका वो ज्यादे आपको assist करेगा इस तरह के questions को solve करने में चले आते question number one में तो चले शुरुबाद करते हैं हम लोग close test से सबसे पहला question लेते हैं close test का question number 36 close test का मतलब क्या होता है एक बात समझे कि यहां जितने भी सारे options है वो कहीं ना कहीं सही हो सकते लेकिन close test का मतलब यह है कि सबसे close कौन है कौन ज्यादा appropriate है तो उसके according हमें options को choose करना होता close test में सब लगेगा सही है यह भी सही लगे option number A देखोगे लगे हाँ यह सही है option number B देखोगे नहीं यह ज्यादा सही है C देखोगे नहीं यह भी सही हो सकता है 4 भी सही हो सकता है सब सही हो सकते है कुछ-कुछ ऐसे options होते हैं जो विलकुल नहीं होगा तो आप ऐसे भी इसको remove कर सकते हैं तो at a time बस सीधे answer select कीजे या फिर options को remove करना शुरू कीजे और close test को solve करने का एक तरीका ये भी है कि सिर्फ एक line पढ़े हैं और option में जैसे ही पहुचे और option ढूनना शुरू कर दिये जैसे यहां से पढ़े हैं each species has its special place और habitat अब जैसे 36 में आप पहुचे और option देखना शुरू किये तो ऐसे नहीं बनेगा close test close test बनाने के लिए पूरा पढ़े लिजए एक बार roughly एक बार पढ़े है क्योंकि आगे जब next sentence आप पढ़े होगे तो back wall option आपको आसान होगा choose करने या single fillers वो भी सब्सक्राइब को पूरा sentence पढ़ने की कोशिस किजिए अगला sentence कहीं न कहीं क्लू दे कर जाएगा जो लास्ट पर एंसर को solve कर देगा तो पहला question यह है कि each species has its special place और habitat मतलब क्या each species means हर्व क्या उसको बहुत है species means प्रजाती एक तरीके सा का अपना एक special place होता और habitat habitat आप पढ़े होंगे schooling में standard one or two के textbook में आप पढ़े होंगे अच्छे तरीके से habitat process पढ़े होंगे habitat means what जो हमारा favorable place होता है जो हमारा जहां पे हम adapt करते हैं adaptation आप पढ़े होंगे तो उसी से related है तो हर एक species का अपना एक खास place और habitat होता है अब देखे option आपको मिल रहा है कि and right and के बाद option है तो क्या होगा फिर next a bird watcher can look at तो सीधा option ना देखे पहले थोड़ा सा पढ़ लो आप कि a bird watcher can look at उसके बाद फिर से again space is over there उसके बाद forest है मिड़ है लेक है swamp और field forest पता है आपको मिड़ मींस वाट घास का मैदान हाँ हिंदी लिटरल लेक्सिकल मीनिंग देखेंगे तो वह चारा गाह का sense देगा next is swamp swamp किसको बोलते swampy area बोलते मढ़ी दल दल वाला area ठीक है और field या फिर normal field तो यहाँ देखे each species has its special place or habitat and dash bird watcher can look at मतलब जो bird watcher है मतलब हर एक species के बारे में बताया जा रहा है लेकिन खासतर से किसकी बात की जा रही है bird की बात की जा रही है ठीक है तो a bird watcher can look at तो bird watcher कैसा bird watcher options में experience, expert, advance और active क्या आपको सही लग रहा है active yes बोले advance तो नहीं होगा इसको तो remove कर लो अब हो क्या सकता है experience, expert और active तो आप अगर इन सारे options को देखोगे तो सबसे पहले जयन में आपका experience और expert में आ रहा हो कि experience और expert इन दोनों में हो सकता है लेकिन आप थोड़ा सागर notice करोगे और बारी किसे समझने की कुशिस करें तो जो expert होता है ना जो expert होता है उसमें experience भी होता है मतलब वो active भी है यह जो active है सिर्फ active है experience नहीं है बात समझ रहे हैं यह जो active है वो सिर्फ active है लेकिन यह expert में activeness भी होता है और experience भी होता है तो active सिर्फ active है experience सिर्फ experience है होता है न कुछ लोग बहुत experience होते हैं थोड़ा सा less active होते हैं लेकिन जब मामला expert काता है expert है तो उसमें experience भी होता है और activeness भी हो सकता है ज्यादा suitable word यहां expert लग रहा है next so कैसा use करेंगे हम कि an expert bird watcher can look at वो देख सकता है किदर can look at किदर can look at the forest some forest यह certain यहां क्या तेकि यहां सबसे पहली बात के remove करो some तो होगा नहीं कि अगर some होता तो forest होता plural में होता है ना forest होना चैए, meadows होना चैए lakes होना चैए, ऐसा होना चैए तो यहां सबसे पहला चीज कि आपका some होगा नहीं दूसरा चीज certain certain यहां सूट करेगा क्योंकि यहां शॉरिटी नहीं है ठीक है नहीं यहां क्या लिख रहा है कि एन एक्सपर्ट बार्ड वाचर कैन लुक एड वह देख सकता है किदर एक जंगल में राइट हर एक स्पीसीज का अपना अपना एक खास प्लेस होता है जैसा अगर कोई डक है तो वह अपना उसका एक एरिया होता है अगर कोई क्रॉकोडाइल है तो उसका अपना एक एरिया है तो क्रॉकोडाइल को हम जंगल में नहीं न ढूंडेंगे हम तो उसको पानी में ढूंडेंगे न तो वही चीज़ है कि वह देख सकता है एन एक्सपर्ट बार्ड दा का और अ का इन दोने में अगर हम इसको remove करेंगा option तो दा भी definite चीज़ों को बताता है और यहाँ बिल्कुल definite नहीं है हर चीज़ के लिए अलग अलगा ना तो इसलिए use किया जाएगा आ ज्यादा suitable है कि an expert bird watcher can look at a forest ठीक है वो सब के लिए हो जाएगा a forest a meadow a lake a swamp और a field and आगे देखे तो right answer क्या है next 38 38 में क्या होगा and almost exactly what birds yes यह बोले and यह क्या predict है suggest है prophecy है calculate है मतलब यह क्या है कि यह कौन कर रहा predict यह predict कर रहा है यह suggest कर रहा है यह prophecy है calculate यह कौन कर रहा है an expert bird watch है तो वह calculate करेगा prophecy नहीं होगा prophecy नहीं होगा वो बिलकुल भविश्वानी के sense में use करते हैं prophet prophecy करते ठीक है जिनको पहले से वालू होता है चीज़े, suggest होगा, वो suggest करेगा, कि वो predict करेगा कहां कौन सा species किदर है, जंगल में है, लेक में है या क्या है, तो क्या better है है, predict, इसमें नहीं लगता है किसी को confusion हुआ होगा, तो यह predict ज़्यादा switchable है, next is, तो क्या हो जागा, and predict, almost exactly what birds, he, अब बताए, he should find, must find, might find, or will find, अच्छा अगर हम कोई चीज़ प्रेडिक्शन करते हैं, तो हो महस्प्रेडिक्शन है, बिल्कुल confirmation तो नहीं होता है, तो यहाँ पर एक चीज़ देखे, must है, और यह will है, तो यह must और will, surety को बताता है, kindly, please, मुझे बच्चों के जैसा, बच्चों वाला class नहीं है, कि बार बार मैं बोलू कि बात ना करो, इधर यह ना करो, यहाँ connected रही है, आपके एक अवाज से 10 लोग गो disturbance होता है, तो will और must surety को बताता है, prediction में surety नहीं होता है, कोई कुछ predict कर रहा है, तो पहला चीज़ के must और will को avoid करेंगे, बचा क्या option, option should or might, तो should तो suggestion के लिहाज से होगा ना use, तो यहाँ क्या हो जागा, he might, समझे रहे, remove करना सीखो, next is, what words he might find there, अब उसके बाद, अब next क्या होगा, यह काफी easy लग रहा, more, some, most, all, यहाँ क्या लिख रहा है, कि simple है, हाँ, चीज़े बिलकुल clear है, कि some birds are found all over the world, है ना, कुछ birds पुरी दुनिया में पाए जाते हैं, यहाँ more birds लिखेंगे, more तो बिलकुल suitable नहीं है, all अगर लिखेंगे, तो all birds found all over the world, नहीं ना, some birds found all over the world, next क्या है, कि some birds are found all over the world, मतलब कुछ पक्षी है ना, कुछ birds पुरी दुनिया में पाए जाते हैं, others, ठीक है, मतलब दूसरे क्या, तो दूसरे में देखेंगे, फिर दूसरे, क्या, keep and trust, confine or involve, sentence पढ़ी आगे तब समझ मैंगा, अभी तक मेरे को नहीं समझ मैं है, अभी आगे पढ़ते हैं, तब समझ मैंगा, कि other dash themselves to certain areas, कुछ खास, मतलब क्या है ना, कहना यह चारा, contrast है sentence में, कि कुछ words पूरे दुनिया में पाए जाते हैं, लेकिन कुछ certain areas में होते हैं, तो certain areas में क्या, मतलब certain areas में interest, confine, involve, certain areas में आपने आपको involve कर रखते हैं, involve नहीं होगा, switchable नहीं है, ठीक है, interest, तो यहां देखे, लिखा हुआ होगा आगे, कि themselves, आपको मालूम है कि keep के बाद भी themselves आता है, और confine के बाद भी themselves आता है, ठीक है, दोनों हम लोग use करते हैं, तो यहां पे keep का sense जिन जिन को ऐसा लग रहा है कि keep होगा, तो exactly आप गलत सोचे रहे हैं, इसलिए ना, क्योंकि keep इसलिए नहीं होगा, कि वो अपने आप keep मतलब क्या, अपने आपको रखना, और confine का अगर जिसको exact meaning मालूम होगा, तो पूरे option देखने का मतलब भी नहीं ब कि कुछ सिमित एरिया में आपने आपको confine करते हैं, सिमित रखते हैं, समझ रहे हैं, certain region में आपने आपको सिमित रखते हैं, keep नहीं, यहां keep suitable नहीं होगा, next is still, फिर से देखें, फिर से contrast हाल है, themselves to certain areas, next है still, dash migrate from one country to another, यह तो और इसी, क्या option देखने का ज़रत नहीं पढ़ to y'all, फिर से क्या लिख रहा है, still, मतलब फिर भी, migrate करते हैं एक देश से दूसरे देश, कितने, exactly, some, clear है, still some migrate, मतलब कुछ migrate करते हैं एक देश से दूसरे देश, किस, in, dash, in search of warmth and, मतलब किस की तलाश में, देखें, यहाँ पर, यहाँ लिखा हुआ है, from one country to another, मतलब कुछ migrate करते हैं एक देश से दूसरे देश में, आप सुनते होंगे, हजारी बाग में Siberian birds आते हैं, ठीके, तो उधर से migrate करके इधर आ जाते हैं, क्यों, ठंड पढ़ता है, तो इधर आ जाते हैं, क्यों, हम लोग जब ठंड लगता है, तो इधर जाते हैं, धूप में जाते हैं, सनलाइट में जाते हैं, क्यों, इन सर्च ओफ वाम्थ, गाड़ी द पॉइंट, तो यहाँ option clear कर दिया, आगे वाला, जो लाइन है, इन सर्च ओफ वाम्थ, तो गर्मी के तराश में, माइगरेट करते हैं, तो कहां से माइगरेट करते हैं, कब माइगरेट करेंगे, विंटर में, ओवियसली, तो यहाँ क्या हो जाएगा, सम माइगरेट फ्रॉम वान कंट्री तो अनदर, इन विंटर, यह इन समर, यह स्प्रिंग, यह आउट्रम, मतलब गर्मी के मौसम में माइगरेट कर मोसम में जारे के मौसम में माइगरेट करेंगे किसके लिए in search of warmth और आगे भी चीज है के in search of warmth and what फिर टाइश है, in search of warmth and yes, seeds, crops, fruit or food obviously food here simple था, next और क्या लिखा है, warmth and food, and then return और फिर वो वापस लोटते हैं कब, in spring चलिए और भी certain कर दिया कि जो आपका पिछला option है, वो विल्कुल सही था, क्योंकि जैसे जाड़े के बाद क्या आता है, सीधे गर्मी नहीं आता है, spring season मतलब, ना जादा ठंड, ना जादा गर्मी, तो जैसे spring season आता है, उस पर बो लोग लोटना शुरू करते हैं, लोटते हैं and then return in spring, dash the season is favorable when the season is favorable, okay done देखे, close test में क्या होता है, straight away बता दे रहा हूँ, जो भी English background से होते हैं, ध्यान दो please sorry जो English background से होते हैं, वो लोग close test बहुत आसानी से मतलब, थोड़ा आसान आता है, comparatively close test में क्या होता है, English background वाले, थोड़ा आसानी से, इसलिए hit कर पाते है questions, क्योंकि वो पढ़ने का आदत होता है, और Hindi background वाले थोड़ा reading से बचते हैं, इसलिए थोड़ा सा मुश्किल होता है close test, क्योंकि grammar बहुत ज़्यादा यहाँ आपको help नहीं करेगा, बहुत ज़्यादा नहीं help करेगा grammar तो help करेगा ही, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं understanding, जो comprehension level है आपका, वह ज़्यादा आपको assist करेगा इस तरह की questions को solve करने में, चलिए आते question number one में